हाय एवरीवन, आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आप ये Golden ग्लिटर मेकअप कैसे कर सकते हैं, ब्राइड के लिए भी कर सकते हैं आप इसको। तो चलिए देखते हैं कैसे करना है। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे कंसीलर लिया था एल्फ का और उसको मैंने लगाया है। पूरी आईलिड पर मैंने नहीं लगाया क्योंकि एनीवेज हमको क्रीज़ को कट करना है और दोबारा कंसीलर हमें लगाना है, तो वो मैंने अभी के लिए छोड़ दिया है। और क्रीज़ पे मैंने कंसीलर को रखा है क्योंकि फिर कट करनी होगी। और मॉर्फी का मैंने ये पैलेट लिया है, यहाँ पे इसको लगाकर ये ब्राउन वाला शेड, और हम इसको ब्लेंड कर देंगे। और हमेशा की तरह थोड़ा-थोड़ा लेके आपको इसको ब्लेंड करना है। तो इस तरह से ब्लेंड करते जाएंगे और थोड़ा-थोड़ा कलर हम बाद में लेते जाएंगे। अब ये मैंने फ्लैट ब्रश लिया है, ये मॉर्फी का ही है और इसकी हेल्प से मैंने यहाँ पे क्रीज़ को इस तरह से कट किया है। तो आप देख रहे हैं कि नीचे मैंने कंसीलर बिल्कुल लगाया नहीं है और यही वाला कंसीलर अब जो है बहुत ही लाइट शेड में मैंने इसको लिया है और इसी को ही हम यहाँ पूरे आईलिड पर हम इस तरह से लगा देंगे। तो एकदम नीट एंड क्लीन सा हमारा और रहेगा आईलिड। और इसके बाद सेम ये जो पैलेट है मैंने मॉर्फी का लिया था, इसी में से ये Golden वाला शेड हमने लिया है और यहाँ जहाँ पर ये लाइट वाला कंसीलर हमने लगाया है इसको हमें लगाना है। एक चीज़ हमें हमेशा ध्यान में रखनी है कि जब भी eye makeup हम करेंगे, आपका स्किन टाइप चाहे जैसा भी हो, ऑयली हो या ड्राई हो, जैसा भी हो, आपको कंसीलर आईज़ के लिए हमेशा मैट फिनिश का लेना है और फुल कवरेज लेना है, जिससे कि अगर कुछ स्पॉट्स है या कुछ है, कुछ भी कलर वगैरह वो एकदम कवर कर जाए, क्योंकि फुल कवरेज है। और दूसरे बात कि आपका आई शेडो जो है वो बिल्कुल भी स्मजी नहीं होगा, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा, क्योंकि ये मैट फिनिश है। तो इस तरह से आपको हमेशा कंसीलर का ध्यान रखना है। और ये जो मैंने लाइनर लिया है, ये मैंने इनग्लॉट का लिया है लाइनर, और इसको हमने जैसे आपने देखा हमें थोड़ा इस तरह का हाफ मून टाइप का शेप देकर हमें बनाना है और बाहर भी हमें इस तरह से निकालना है। थोड़ा सा ड्रामेटिक साइड पर है ये eye makeup, मतलब हर एक को पसंद आए <laughs> ऐसा नहीं है, तो जिसको अगर अच्छा लग रहा है आप कर सकते हैं इस तरह से। तो ये थोड़ा ड्रामेटिक है, इस तरह से थोड़ा सा हैवी साइड पर है ये eye makeup और इस तरह से हम इसको यहाँ पर कर देंगे। बाकी बाहर जो है ये हमें थोड़ा सा स्मोकी इसको इफ़ेक्ट देना है, तो इसके लिए ब्लैक कलर लेकर और इस तरह से हम उसको लगा देंगे। और अब ये निक्स का मैंने लिया था ग्लिटर प्राइमर, और ये जो ग्लिटर था ये मेकअप रेवोल्यूशन का है। तो इस तरह से हम इसको लगाकर और इसके ऊपर हम यहाँ पे ग्लिटर लगाएंगे। और हमें थोड़ा सा, थोड़ा मुझे फुल चाहिए था ग्लिटर का जो इफ़ेक्ट है, तो इसलिए मैंने फ्लैट ब्रश लिया है। अगर आपको हल्का हल्का इफ़ेक्ट डालना है ग्लिटर का कि थोड़ा थोड़ा है, तो आप इस तरह का, जैसे कि ये दूसरा ब्रश था, कोई भी आप नॉर्मल ब्रश आप ले सकते हैं, आई शेडो ब्रश वगैरह भी आप यूज़ कर सकते हैं, पेंसिल ब्रश आप ले सकते हैं, तो उससे हम लगा सकते हैं ग्लिटर।
और यहाँ पे थोड़ा सा ब्लैक कलर मैंने फिर से लिया है और पेंसिल ब्रश की हेल्प से यहाँ पर हम इसको इस तरह से लगा देंगे। बहुत ज़रूरत से ज़्यादा हमें नहीं लेना है, थोड़ा थोड़ा करके ही हमें लगाना है और इस तरह से हम इसको शेडिंग करते रहेंगे। और यहाँ पर अब हम एक एक्सटेंडेड लाइनर बना देंगे और हल्का सा ये मैंने ग्लिटर लिया है अर्बन डिके का और इसको हम इस तरह से लगा देंगे। एक न्यू डाई पेंसिल लेके हम यहाँ पे लगा देंगे तो आइज़ हमारी बड़ी लगेगी। बाकी हाइलाइटर लगा दिया है मैंने यहाँ पर और इस तरह से लुक हमारा ख़त्म है। और बस ये हमने मस्कारा लगा दिया है। मस्कारा ये शुगर का लिया है मैंने और लैशेज़ लगा दी हैं। ये मैंने प्राइमार्क की लैशेज़ ली हैं। और बस हमारा लुक ख़त्म है। तो अगर आपको अच्छा लगा हो लाइक कीजिएगा वीडियो, सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल और मुझे आप इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। So thank you very much for watching. Bye.